हेलो स्टुदेंट्स वेल्कम टू माथमाटिक्स क्लासिस और आज की इस वीडियो में लॉगरीथम का एक क्वेशन दिया हुआ है और यह क्वेशन मेरा बहुत ही असान है बट देखने में यह थोड़ा चा बड़ा लग रहोगा राइट और यह मेरा कुछ ऑप्षन दिया हुआ है क्या लॉग बेस थ्री और यह मेरा फोर दिया हुआ है इन्टू लॉग बेस में फोर है और यह मेरा फाइव है इन्टू लॉग बेस में फाइव और यह शिक्स है और इन्टू इसी तरह से यह मेरा बेस में शिक्स हो गया है यहां पर सेवन है और अगला है लॉग बेस में 7 है और यह मेरा 8 है और next दिया हुआ है last step बेस में 8 है और 9 है right देखें log का एक property आपने पढ़ा होगा कि log base a b रहे तो इसको हम लिख सकते हैं क्या log b upon log a right this is the property of logarithm functions now we can write this just like this this is just like this now we convert this in the this okay यह मेरा बन्याग बन्याग लाग base sorry log 4 upon log 3 into यह बन्याग लाग 5 upon log 4 into log 6 upon log 5 और अगला बन्याग लाग 7 upon log 6 और next log 8 upon log 7 और next अगला बनेगा यहां पर मेरा इसको थोड़ा था हम यहां लिख देते हैं तो log 9 upon log 8 ओके देखें log 4 उपर भी है log 4 नीचे भी है तो यह मेरा cancel होगा इसको मैं ने cancel किया log 5 ऊपर भी है log 5 नीचे भी है यह भी cancel हुआ तो log 6 भी cancel होगा log 7 भी cancel होगा और उपर log 8 है नीचे भी log 8 है तो मेरा इसमें बचा क्या मैं उपर में तो छाना केन्सेल होगा और बच़रा क्या log 9 नीचे में log 3 ती मेरा लॉब 3 राइट नॉष को आप कि इस नाइन को हम लिख सकते हैं 3 का स्पायर लिख दिया और नीचे लॉग 3 है राइट ना लॉग काई और प्रॉपर्टी आपने पढ़ा होगा कि लॉग काफी लॉग रिकेंशीन हुआ इसका जो एंसर्स निकलेगा वो मेरे प्रू निकलेगा राइट तो टू इसका करेक्ट अंसर्स हो गया ओके थैंक्यू